Hello everyone, easy physics by NK channel पर आप सभी बच्चों का एक बार पुनः स्वागत है। ट्वेल्थ क्लास की Physics का चैप्टर नंबर 15 अपन पढ़ रहे हैं और आज इसमें अपन पढ़ेंगे प्रति न्यूक्लियॉन बंधन ऊर्जा वक्र। वक्र का मतलब अपन ग्राफ बनाएंगे, किसके बीच में? प्रति न्यूक्लियॉन बंधन ऊर्जा। पिछले वीडियो में आपने प्रति न्यूक्लियॉन बंधन ऊर्जा का कॉन्सेप्ट पढ़ा था। एक एक्स के ऊपर प्रति न्यूक्लियॉन बंधन ऊर्जा लेंगे और दूसरे एक्स के ऊपर अपन द्रव्यमान संख्या लेंगे, तो उन दोनों के बीच में अपने को ग्राफ खींचना है और ग्राफ ड्रॉ करने के बाद उस ग्राफ के जो रिजल्ट्स हैं वो बेहद महत्वपूर्ण है। बोर्ड परीक्षा में यहाँ से अधिकतम 2 नंबर का प्रश्न पूछा जा सकता है। एक नंबर के प्रश्न में केवल आपसे ग्राफ ड्रॉ करवा सकता है और 2 नंबर के प्रश्न में उसके कुछ रिजल्ट्स भी लिखवा सकता है। देखिए अपन बात करते हैं, अपन ने पढ़ा कि किसी भी नाभिक के द्रव्यमान में उसका जो वास्तविक द्रव्यमान होता है वो उसके अवयवों प्रोटॉन और न्यूट्रॉनों के द्रव्यमानों के योग से कुछ कम होता है, वो द्रव्यमान क्षति कहलाता है। और वो जो द्रव्यमान क्षति है उसे अपन delta E equal to delta M into C square के फॉर्मूले से, आइंस्टीन के संबंध से अपन बंधन ऊर्जा के रूप में कैलकुलेट कर लेते हैं। और अपन जानते हैं कि वो जो बंधन ऊर्जा या बाइंडिंग एनर्जी आपके पास आ रही है वो उन सभी न्यूक्लियॉनों को बांध करके रखने में काम में आ रही है। और टोटल जितनी एनर्जी है उसमें यदि अपन टोटल न्यूक्लियॉन्स की संख्या का भाग लगा देंगे तो एक न्यूक्लियॉन को बांध करके रखने वाली एनर्जी आ जाएगी। और आप जानते हैं कि जितनी ज्यादा द्रव्यमान क्षति होगी, प्रति न्यूक्लियॉन बंधन ऊर्जा जितनी ज्यादा होगी, उतने ही उन नाभिकों को मुक्त कराने में ज्यादा परेशानी होगी, यानी कि वो नाभिक उतना ही ज्यादा स्थायी होगा। ठीक है, तो यहां पर मैं एक बहुत छोटा सा रिजल्ट लिखता हूं कि नाभिक की प्रति न्यूक्लियॉन बंधन ऊर्जा जितनी ज्यादा होगी, जितनी अधिक होगी, नाभिक उतना ही स्थायी होता है। ठीक है, तो अब अपन इसकी प्रति न्यूक्लियॉन बंधन ऊर्जा और द्रव्यमान संख्या के बीच में ग्राफ खींच रहे हैं। एक एक नाभिक को लेकर के अपन ग्राफ के बारे में चर्चा करते जाएंगे। तो वाई एक्स आपके ऊपर आप प्रति न्यूक्लियॉन बंधन ऊर्जा ले लीजिए कुछ इस तरीके से, और एक्स एक्स की जो लाइन है, इस एक्स एक्स की लाइन के ऊपर अपन द्रव्यमान संख्या ले लेंगे। इसके जो रिजल्ट्स हैं उनको अपन शॉर्ट फॉर्मेट में यहाँ पे पढ़ने वाले हैं, ज्यादा विस्तार से चर्चा नहीं करनी है। ठीक है, तो ये जो एक्स एक्स की लाइन है इसके ऊपर अपन ले लेंगे, क्या ले लेंगे? द्रव्यमान संख्या। ध्यान ले, ध्यान से सुनना, परमाणु क्रमांक नहीं है ये, द्रव्यमान संख्या है। द्रव्यमान संख्या का मतलब नाभिक में प्रोटॉन और न्यूट्रॉनों की संख्याओं का योग है, कितने अवयव हैं नाभिक में। और वाई एक्स के ऊपर अपन ले लेते हैं प्रति न्यूक्लियॉन बंधन ऊर्जा। ठीक है, देखिए, इसका जो ग्राफ होता है वो थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड होता है, लेकिन आपको उतना ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड बनाने की जरूरत नहीं है, आप इसको बहुत इजी तरीके से बना सकते हैं। देखिए, सबसे पहले क्या होगा कि जिसकी द्रव्यमान संख्या जैसे हाइड्रोजन में वन एच वन है और हाइड्रोजन का दूसरा समस्थानिक ड्यूट्रॉन है, तो उनकी जो द्रव्यमान संख्या है वो दो है, तो वहां से अपन स्टार्टिंग करेंगे। तो जिसकी द्रव्यमान संख्या दो है उसकी बंधन ऊर्जा लगभग एक मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट के अप्रोक्सीमेट आती है, यानी यहाँ पे ये जो ग्राफ है वो यहां से स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। तो यहां पर आप पहला तत्व लिख दीजिए वन एच टू लिख दीजिए। इसके बाद में यदि आप इससे ज्यादा द्रव्यमान संख्या यानी दो के बाद में हीलियम के ऊपर चले जाइए, हीलियम की द्रव्यमान संख्या चार होती है, तो यदि चार द्रव्यमान संख्या वाले नाभिक के लिए प्रति न्यूक्लियॉन बंधन ऊर्जा की वैल्यू आप निकालेंगे तो उसके लिए प्रति न्यूक्लियॉन बंधन ऊर्जा, ये जो वाई एक्स का ग्राफ है इसमें एक एक लाइन को मैं एक एक मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट ले लेता हूं, एक दो तीन चार पांच छह सात, इस तरीके से। तो आप इसको थोड़ा सा कम मान लीजिए, तो मान लीजिए कि सात मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट यहां आ जाता है यहां पर। तो वाई एक्स के ऊपर आप मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट का जो पैमाना होता है, स्केल जो होती है वो लिखें तो बढ़िया है, अगर आप ना भी लिखें तो भी चलेगा, ठीक है। तो यहां पर हीलियम की बात करेंगे तो हीलियम यहां पे आ जाएगा। तो ये जो ग्राफ है वो कुछ इस इन दोनों ग्राफों को अपने को, इन दोनों पॉइंट्स को अपने को यहाँ पे मिला देना है एक स्ट्रेट लाइन के फॉर्मेट के रूप में, कुछ इस तरीके से। तो इसके बाद में यहाँ पे आ जाएगा आपके पास टू एच ई फोर। सबके लिए नहीं लिखना, कुछ एक डाटा आप लोगों को लिखने होंगे। इसके बाद में फोर के बाद में यदि आप ज्यादा द्रव्यमान संख्या वाले नाभिकों की बात करेंगे तो उनकी प्रति न्यूक्लियॉन बंधन ऊर्जा है वो थोड़ी सी कम हो जाएगी, यहाँ पे आ जाएगी, ठीक है। इसके बाद में चार के बाद में यदि आठ द्रव्यमान संख्या वाला जो नाभिक है उसके लिए यदि आप प्रति न्यूक्लियॉन बंधन ऊर्जा निकालना चाहेंगे तो वो प्रति न्यूक्लियॉन बंधन ऊर्जा की वैल्यू है वो इंक्रीज हो जाएगी। तो जिसकी द्रव्यमान संख्या चार है उसके बाद में आठ है और आठ के बाद में नौ से लेकर के ग्यारह तक की जिसकी द्रव्यमान संख्या है, अगेन उनके लिए जो प्रति न्यूक्लियॉन बंधन ऊर्जा की वैल्यू है वो कम हो जाएगी। और बारह जिसकी द्रव्यमान संख्या होती है उसके लिए प्रति न्यूक्लियॉन बंधन ऊर्जा की वैल्यू अगेन इंक्रीज हो जाती है, कुछ इस तरीके से, ठीक है। तो चार, आठ और बारह इस इन तरीके से, यानी चार के जो गुणज होते हैं जिनकी द्रव्यमान संख्याएं, ये एक स्वाभाविक घटना है, ऐसा नेचुरल है, ठीक है। ये तो केवल रिजल्ट को देख करके ग्राफ पढ़ा गया है, ऐसा नहीं है कि वैज्ञानिकों ने चार, आठ और बारह का डाटा फिक्स कर रखा है, ठीक है, ये नेचुरल प्रोसेस है। तो जिसकी द्रव्यमान संख्या चार है, आठ है, बारह है, सोलह है, उनकी जो नाभिकों के लिए प्रति न्यूक्लियॉन बंधन ऊर्जा है वो अपने अड़ोसी पड़ोसी नाभिकों की तुलना में ज्यादा होती है, यानी वो आसपास के नाभिकों से ज्यादा स्थायी होते हैं। फिर यहां से यदि आप एक ग्राफ खींचें तो ये ग्राफ है वो कुछ इस तरीके से लाइन में जाता है, ऐसे लाइन में इंक्रीज होता है और इंक्रीज होकर के और इस तरीके से कुछ देर बाद में इसकी जो वैल्यू है वो डिक्रीज होने लग जाती है।
तो सबसे ज्यादा बंधन ऊर्जा किसकी आई? सबसे ज्यादा, क्योंकि आपने वाई एक्स के ऊपर तो बाइंडिंग एनर्जी ले रखी है ना, तो ये इसकी टॉप वैल्यू है। और जिस नाभिक के लिए सबसे ज्यादा बंधन ऊर्जा आई है वो नाभिक सबसे ज्यादा स्थायी होगा। और ये अपने लिए एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी बन जाता है। ये यहां पे इसकी वैल्यू तो आप लोगों को लिखनी पड़ेगी, एफ ई यानी ये लोहा है और इसकी द्रव्यमान संख्या कितनी है, 56 है। और अगेन इसके बाद में द्रव्यमान संख्या प्रति न्यूक्लियॉन बंधन ऊर्जा जो है वो धीरे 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 द्रव्यमान संख्या बढ़ने के साथ साथ पुनः घटने लग जाएगी। ठीक है, तो ये इसका ग्राफ आता है। ये ग्राफ आप लोगों को कुछ इसी तरीके से बनाना होता है। द्रव्यमान संख्या का पैमाना या प्रति न्यूक्लियॉन बंधन ऊर्जा का पैमाना लिखने की आवश्यकता नहीं है। आप यहाँ पे ये जरूर लिख सकते हैं कि ये जो मैक्सिमम बंधन ऊर्जा है, ये जो टॉप वैल्यू वाली, ये जरूर आप लिख सकते हैं। तो ये 8.75 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट होती है। मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट लिखने की जरूरत नहीं है क्योंकि अपन ने ऑलरेडी यहाँ पे लिखा हुआ है। ठीक है, तो सबसे ज्यादा बंधन ऊर्जा प्रति न्यूक्लियॉन बंधन ऊर्जा है वो लोहे के लिए होता है, इसलिए लोहा सबसे ज्यादा स्थायी तत्व होता है। ठीक है, आप फटाफट स्क्रीन को पॉज करके ये डायग्राम बना लीजिए, फिर मैं इसके कुछ इंपॉर्टेंट रिजल्ट्स हैं वो लिख लेता हूं, फिर अपन एक्सप्लेन करते हैं। तो यहां पर मैंने इसके कुछ रिजल्ट्स लिखे हैं। पहला रिजल्ट यह है कि प्रत्येक नाभिक की जो बंधन ऊर्जा है वो धनात्मक होती है, किसी भी नाभिक की बंधन ऊर्जा ऋणात्मक नहीं होती है। बंधन ऊर्जा के धनात्मक होने का मतलब क्या है कि यदि आप उन न्यूक्लियॉनों को मुक्त करना चाहें, नाभिक के अंदर जो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन है उनको यदि आप मुक्त करना चाहें तो जितनी बंधन ऊर्जा है उतनी एनर्जी आपको उसको देनी पड़ेगी। ठीक है, तो प्रत्येक नाभिक की जो बंधन ऊर्जा वो धनात्मक होती है। दूसरा, अभी आपने देखा कि द्रव्यमान संख्या, देखिए मैंने शॉर्ट फॉर्मेट में लिखने का प्रयास किया, द्रव्यमान संख्या ना लिख करके ए के बराबर लिख दिया, ठीक है ना। तो ए का मान 4, 8, 12 या 16 जो है, इतनी द्रव्यमान संख्या के जो नाभिक हैं वो अपने पड़ोसी नाभिकों की या निकटवर्ती कह सकते हैं, पड़ोसी शब्द इजी है, पड़ोसी नाभिकों से अधिक स्थायी होते हैं क्योंकि इनकी प्रति न्यूक्लियॉन बंधन ऊर्जा अपने आसपास के नाभिकों से ज्यादा होती है। ठीक है, और द्रव्यमान संख्या का मान 30 से ज्यादा है और 170 से कम, यानी ऐसे नाभिक जिनकी द्रव्यमान संख्या 30 से अधिक हो और 170 से कम हो, इसके बीच की रेंज के जो नाभिक होंगे उनके लिए प्रति न्यूक्लियॉन बंधन ऊर्जा का मान है वो लगभग 8 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट होता है। ये सब ग्राफ के द्वारा देखा गया है। ठीक है, तो आप फटाफट स्क्रीन को पॉज करके और ये जो रिजल्ट्स हैं इन्हें लिख लें। आगे के और महत्वपूर्ण रिजल्ट हैं उनको भी कंटिन्यू करते हैं।
अब यहां पर इसके कुछ महत्वपूर्ण और भी रिजल्ट्स हैं। देखिए, पहला रिजल्ट कह रहा है कि सबसे अधिक बंधन ऊर्जा जो है, मैं आपको बता दूं कि ये जो टॉपिक है, ये जो पॉइंट जो अपन लिखने वाले हैं, ये सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स में से एक है। ठीक है, सबसे अधिक बंधन ऊर्जा जो है वो जिसकी द्रव्यमान संख्या 56 होती है और 56 द्रव्यमान संख्या के ऊपर लोहा होता है, तो लोहा जो है उसके लिए प्रति न्यूक्लियॉन बंधन ऊर्जा का सिंबल है ये, मैंने यहां पे शब्द नहीं लिखा, सिंबल लिखा, ये प्रति न्यूक्लियॉन बंधन ऊर्जा है। तो लोहे के लिए प्रति न्यूक्लियॉन बंधन ऊर्जा की वैल्यू 8.75 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट होती है, जो कि सबसे ज्यादा है। इसका मतलब क्या होगा, अतः लोहा सबसे अधिक स्थायी तत्व है। तो प्रश्न पूछा जाता है कि कितनी द्रव्यमान संख्या वाला तत्व सबसे अधिक स्थायी होता है, तो आपको 56 लिखना है। कौन सा तत्व है जो सबसे ज्यादा स्थायी होता है, आपको आंसर में लोहा लिखना है, या फिर लोहे के लिए प्रति न्यूक्लियॉन बंधन ऊर्जा कितनी होती है, बस इसके अलावा कोई क्वेश्चन नहीं बनता है। ठीक है, लोहा के बाद में यदि अपन बात करें तो इसके नजदीकी जो नाभिक है, जैसे निकल है, ठीक है, जो निकिल है वो भी उसकी एनर्जी भी लगभग 8.75 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट ही होती है, बट लोहे की अपेक्षा थोड़ी सी कम होती है। तो यदि प्रश्न आ जाए कि लोहे के बाद सबसे ज्यादा स्थायी तत्व कौन सा है, लोहे के बाद, क्योंकि लोहा तो सबसे ज्यादा स्थायी है ही सही, इसको तो सभी बच्चे याद ही करते हैं, तो आपको लिखना होगा लोहे के बाद सबसे ज्यादा स्थायी है वो निकिल है, एन आई से जिसे अपन लिखते हैं। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट लाइन है, आपको पढ़नी होगी। आगे कहते हैं कि द्रव्यमान संख्या 56 जो है, आपने देख लिया ग्राफ के अंदर 56 से कम और 56 से ज्यादा, द्रव्यमान संख्या 56 के दोनों तरफ ए का मान 56 से कम में ए का मान घटेगा और 56 से आगे जाने पर द्रव्यमान संख्या का मान बढ़ेगा, लेकिन दोनों ही तरफ प्रति न्यूक्लियॉन बंधन ऊर्जा का मान घटता है, क्योंकि 56 के ऊपर टॉप वैल्यू आती है, पता ना अपने को। ठीक है, इसलिए क्या होगा कि 56 सबसे ज्यादा स्थायी होगा, 56 के नीचे और 56 से ऊपर जाने पर प्रति न्यूक्लियॉन बंधन ऊर्जा घटती है। तो ऊपर की तरफ जाने पर प्रति न्यूक्लियॉन बंधन ऊर्जा घटती जाएगी, घटती जाएगी, घटती जाएगी, और एक ऐसी सिचुएशन आ जाएगी कि उसके बाद के जो नाभिक हैं वो स्थायित्व ही खो देंगे, वो स्थायी नहीं होंगे, वो रेडियो एक्टिव विखंडन के द्वारा, अल्फा बीटा गामा कणों के उत्सर्जन के द्वारा स्थायित्व प्राप्त करना चाहते हैं। तो यहां पे आता है कि सीसा जो है, सीसा अंतिम वो तत्व है जो स्थायी है, सीसे के बाद के जो तत्व हैं वो अस्थायी हो जाते हैं। तो सीसे से अधिक भारी नाभिक, सीसा जो लास्ट है, इसके बाद वाले जो भारी नाभिक हैं वो स्थायी नहीं होंगे, तो सीसे से अधिक भारी नाभिक हैं वो कम स्थायी होते हैं।
ठीक है, यहाँ पे अगला प्रश्न कहता है कि बहुत हल्के कौन से, जिनकी द्रव्यमान संख्या 30 से कम होती है, या फिर बहुत भारी जिनकी द्रव्यमान संख्या 170 से अधिक होती है, ये दोनों कैटेगरी की जो नाभिक है उनके लिए प्रति न्यूक्लियॉन बंधन ऊर्जा का मान क्या होगा बेटा? बताओ, सोच के बताओ। 30 से कम द्रव्यमान संख्या, 170 से ज्यादा द्रव्यमान संख्या, इनके लिए प्रति न्यूक्लियॉन बंधन ऊर्जा है वो बीच वाले, बीच वाले कौन से, 30 से लेकर के 170 की रेंज के जो द्रव्यमान संख्या के नाभिक हैं उनकी तुलना में इन दोनों की प्रति न्यूक्लियॉन बंधन ऊर्जा, प्रति न्यूक्लियॉन बंधन ऊर्जा का मान मध्यवर्ती नाभिक, बीच वाले नाभिकों से कम होता है। ठीक है, ये सारे अपने को 6 पॉइंट लिखने हैं। ठीक है, अब अपन बात करते हैं कि इन सब के सारांश के ऊपर मैंने एक दो लाइनें और लिखी हैं। हालांकि अपन ये जो नीचे अपने स्टेटमेंट लिखे हैं इनका विस्तार पूर्वक अध्ययन अपन इसी चैप्टर के एंड में करेंगे। लेकिन अपन ने क्या देखा है कि यदि भारी नाभिक, भारी नाभिक है तो दो हल्के नाभिकों में विभक्त होना चाहते हैं। अगर कोई बड़ा नाभिक है, कौन सा बड़ा नाभिक है, जिसकी द्रव्यमान संख्या 170 से अधिक है, ठीक है, क्योंकि ये अस्थायी होगा, और अगर अस्थायी होगा और स्थायी कौन से होंगे, 30 से लेकर के 170 के बीच वाले, तो ये भारी नाभिक क्या करेगा, दो नाभिकों में टूटने का प्रयास करेगा और टूट करके स्थायी नाभिक बनाना चाहेगा। ठीक है, तो भारी नाभिक दो हल्के नाभिकों में विभक्त होकर के स्थायित्व प्राप्त करना चाहते हैं, इसे नाभिकीय विखंडन कहते हैं। नाभिकीय विखंडन का अपन विस्तार पूर्वक अध्ययन करने वाले हैं। और इसी प्रकार से दो हल्के नाभिक हैं वो जुड़ेंगे तो और जुड़ करके स्थायित्व प्राप्त करना चाहेंगे, इस प्रक्रिया को अपन नाभिकीय संलयन कहते हैं। तो आज की वीडियो में केवल इतना ही। प्रति न्यूक्लियन बंधन ऊर्जा और इसका जो ग्राफ है और इसके जो रिजल्ट्स हैं वो आप लोग स्क्रीन को पॉज करके अच्छे से लिख लें, उनको याद कर लें। यहाँ से एक नंबर प्रश्न, एक नंबर का प्रश्न आने की पूरी पूरी संभावना है। ठीक है, यदि आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो प्लीज आप वीडियो को लाइक करें और इसे अपने सभी फ्रेंड्स के साथ शेयर अवश्य करें। बहुत बहुत धन्यवाद।